तो इसलिए परेशान।
कर्नल अजय जी, कृषि फसलों में हमने हाल ही में देखा है कि बिनौला खल वायदा में काफ़ी अच्छी तेजी के साथ ट्रेड करता नजर आ रहा है। बिनौला खल ने 3000 का आंकड़ा पार कर लिया है। अब आपको यहां से क्या लगता है, बिनौला खल यानी कपास खली, अब आगे कपास खली में कैसा रुझान देखने को मिल सकता है?
देखिए, कपास खली के लिए हम लगातार आपको Market Times TV पर अपना मत दे रहे हैं और संभवतः हमने ही सबसे पहले आपको कपास के अंदर तेजी की बात कही थी सितंबर माह में, जब 100 में से 100% मार्केट विशेषज्ञ और एसोसिएशन बड़ी मंदी की बातें कर रहे थे और बहुत अच्छी अराइवल की बातें कर रहे थे और हर कॉटन के और चारों तरफ मंदी का माहौल बनाने की कोशिश कर रहे थे और वो माहौल बना भी।
जी।
लेकिन Market Times के टीवी के चैनल के माध्यम से और हम दूसरे विभिन्न टीवी चैनल्स के माध्यम से हमने यही कहा था कि कपास के अंदर तेजी है और ईयर ऑफ जो ये व्हाइट सोना है, सफेद सोना है जिसे कपास है, ये निश्चित रूप से फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी और फंडामेंटल एनालिसिस का इशारा ये है कि ये ईयर ऑफ the commodity बन सकती है और इसमें अच्छी तेजी की संभावनाएं बनती हैं। और ऐसे ही कुछ हुआ, अक्टूबर नवंबर आते आते लगभग बाजारों के अंदर 40% से अधिक की तेजी दर्ज हुई और ये तेजी न केवल भारत में हुई अपितु विश्व के तमाम देशों में भी हुई, इसमें अमेरिका भी शामिल है और लगभग अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में 112 113 के लेवल भी क्रॉस हुए। और उसका नतीजा ये हुआ कि जो भी बायो प्रोडक्ट्स हैं, जो भी उसके बायो कॉटन के यानी कपास के बायो प्रोडक्ट हैं, चाहे वो कॉटन सीड oil हो या फिर कॉटन सीड oil केक हो, जो कि कपास खली या बिनौला खली के रूप से जाना जाता है, इसके अंदर तेजी दर्ज हुई। अब इसके अंदर बड़ी समस्या ये पैदा हो गई है कि जिन व्यापारियों ने या जिन मिल ऑनर्स ने अलग अलग एसोसिएशन या अलग अलग मार्केट विशेषज्ञों के कहे अनुसार माल नहीं खरीदा नीचे लेवल में, अब उनके लिए बड़ी मुश्किल हो रही है कि 25-30% 40% रेट बढ़ चुके हैं पिछले 2-3 महीने में, और अब उनके लिए बड़ा मुश्किल है कि माल आप खरीदें तो मुसीबत और नहीं खरीदें तो मुसीबत, क्योंकि यदि खरीदते हैं तो इस लेवल के अंदर बाजार यदि नीचे गिरते हैं तो उनको बाजार में वारा नहीं खाता, और यदि नहीं खरीदते हैं तो मिले बंद हैं। और फिर ये कह रहे हैं कि ऊंचे दामों के ऊपर मिल बंद हो रही है या उसके अंदर सट्टेबाजी हो रही है। अब ये पॉइंट निश्चित रूप से कहने वाली और समझने वाली बात है कि यदि सट्टेबाजी हो रही है तो आप और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में कौन से सट्टेबाजी हो रही है?
भारतीय बाजारों को मैं तो तेजी की बात करके वायदे पे रोक लगाने की बात हो रही है कि वायदे पे रोक लगा दी जाए तो इससे भी कुछ फर्क पड़ जाएगा, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के भावों को कैसे रोकोगे आप? कपास खली के कपास के अंदर जब अराइवल ही नहीं है, यदि आप पूरा अराइवल देखें कि अपने आज से लगभग 3 शो पहले हमने कपास की पूरी डिटेल अराइवल दी थी आपको, नॉर्थ जोन की, सेंट्रल जोन की, साउथ जोन की, कि सब जगह अराइवल ही नहीं है। जब अराइवल नहीं होगी तो उसमें से सीड कहाँ से निकलेगा, और सीड नहीं निकलेगा तो उसका खली कहाँ से पैदा होगी?
जी
तो ये एक बुनियादी चीजें है, इसको समझना जानना बहुत जरूरी है। उसके बगैर आप नहीं जान पाओगे कि खली का क्या पोजीशन है। आज खली का भाव 3000 के ऊपर से NCDEX में निकल रहा है, तो इसके अंदर कोई आश्चर्य वाली बात नहीं है और ये निकलना ही था। जिसकी अनुभव, जिसका अनुमान और विश्लेषण हम लगातार आपको दे रहे हैं, और अलग अलग प्लेटफॉर्म पे अलग अलग लोग शिकायतें भी कर रहे हैं, साहब तेजी हो रही है, बहुत ज्यादा तेजी हो रही है।
जी
अरे तेजी हो रही है तो क्या तेजी अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के विपरीत हो रही है? सवाल ये है। उत्तर भी बिल्कुल क्लियर है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में तेजी है। जब अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में तेजी है तो आपका बाजार उससे अछूता कैसे रहेगा? बिल्कुल नहीं रहेगा। आप सोना है, चांदी है, कच्चा तेल है, आप कच्चा तेल के अंदर आज तेजी का उबाल चल रहा है तो आप <laughs> क्या MCX के ऊपर कच्चे तेल के अंदर गिरावट कर लोगे? यदि उसका यदि आप MCX के ऊपर वायदा हटा दोगे तो उससे कुछ फर्क पड़ जाएगा? बिल्कुल नहीं पड़ेगा। यदि मंदी लानी है तो आपको आज जो है बाजार, चाहे भारत का बाजार चंद सट्टेबाजों के हाथ में नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय आज ग्लोबल विलेज है, चाहे अमेरिका हो, चाहे जर्मनी हो, चाहे भारत हो, इन सभी का बाजारों का एक दूसरे पर प्रभाव पड़ता है और यही अनुमान और विश्लेषण करने का काम हम मार्केट विशेषज्ञ का है। यदि हम लोग नहीं कर पा रहे हैं तो उसमें गलती हमारी है, उसको बाजारों को और उसके ऊपर क्यों आप दोष दे रहे हैं? यही मेरा कहना है। कपास खली के अंदर छोटी अवधि के अंदर कुछ तेजी रह सकती है, लेकिन इसमें मुनाफा वसूली भी बनेगी, इसमें कोई शक नहीं है, जिसका हम आपको अग्रिम अनुमान देंगे। और आप Market Times TV को लगातार देखते रहिए, हमारे शोज को लगातार देखते रहिए, तो आपको इसका पूरा पूरा फायदा भी मिलेगा।
जी
लेकिन एक ही दिन में सारी चीज मिल जाएगी यह संभव नहीं है, क्योंकि इसके लिए आपको लगातार शो देखने पड़ेंगे, लगातार चैनल पर विजिट करना पड़ेगा। जी अखिलेश जी।
जी कर्नल जी, तो जैसे कि कर्नल अजय जी ने बताया कि वायदा में बैन लगा देना या फिर सरकार को चिट्ठी लिख देना या फिर बार बार रिक्वेस्ट करते रहना कि इसकी कीमतें गिराई जाएं, कम करी जाएं, उससे कुछ नहीं होगा। क्योंकि जब अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों से ही कीमतें तय होती आती हैं तो वहाँ की तेज़ी कैसे रोकी जाएगी, ये बड़ा सवाल है। अगर वहाँ तेज़ी रहेगी तो अपने यहाँ भी तेज़ी ज़रूर बनेगी और उसको कोई रोक नहीं सकता। और कर्नल जी ने जैसा कि अभी बखूबी बताया कि कपास खली में आगे जो तेज़ी है छोटी अवधि में वो जारी रह सकती है। इसी बीच मुनाफा वसूली भी ज़रूर बनती नजर आएगी, जिसकी वो अग्रिम भविष्यवाणी Market Times TV के माध्यम से आप लोगों के पहले ही देते रहेंगे।